पूरे हिंदुस्तान को गणतंत्र दिवस की बहुत बहुत शुभकामनाएं हैं। दोस्तों, आज का दिन हमें उन वीरों की याद दिलाता है, उन माओं की याद दिलाता है जिनकी वजह से आज हम आज़ादी की सांस ले पाते हैं, सोच पाते हैं, अपने मन की कर पाते हैं। यह दिन बहुत कुर्बानियों के बाद हमें मिला है। किसी कवि ने कहा था कि जो भरा नहीं है भावों से बहती जिसमें रसधार नहीं, हृदय नहीं वो पत्थर है जिसमें स्वदेश का प्यार नहीं। जो व्यक्ति आज के दिन भी अपने उन वीर योद्धाओं को, वीर क्रांतिकारियों को, वीर शहीदों को याद नहीं करते, उन्हें देश भी कभी याद नहीं करता। आज का दिन है उन्हें श्रद्धांजलि देने का, उन्हें याद करने का, उनकी उन वीर गाथाओं को अपने बच्चों को सुनाने का और बताने का कि इस देश की आज़ादी के लिए हमारे उन महान वीरों ने, उन हजारों लाखों माओं ने अपने उन बेटों की कुर्बानी दी है। दुनिया का सर्वोच्च बलिदान, अपने जीवन का बलिदान दिया है, तब जाकर के ये आज़ादी हमें मिली है, तब जाकर के हम एक ऐसे देश को बनाने में कामयाब हुए हैं जो आज चौहत्तरवां गणतंत्र दिवस मना रहा है। हमें गर्व है अपने देश के उन महान क्रांतिकारियों पर, उन माओं पर, जिनकी वजह से आज हम और हमारे बच्चे और हमारा देश अपनी मर्जी से, अपने देश के कानून के हिसाब से काम कर पाता है, रह पाता है, जी पाता है और लोगों की सहायता कर पाता है। उन गुलामी की जंजीरों से तोड़ने के लिए उन्होंने बहुत अथक प्रयास किए। बहुत लोगों ने उस टाइम पर भी बहुत सारे ज्ञानी हुआ करते थे कि बहुत बड़ा राज्य है अंग्रेजों का, खत्म नहीं हो सकता, आप क्या करोगे, आप चंद लोग हो। लेकिन उन्होंने किसी की मानी नहीं, क्योंकि जो करने वाले होते हैं वो किसी की मानते नहीं। उनके लिए, उन महान योद्धाओं के लिए मैं चार लाइन जरूर कहना चाहूंगा कि ठान लिया मन मंदिर में तो लोगों की फिर क्यों सुनना, कर्तव्य मार्ग पर निकल पड़े तो मुंह से बातें क्यों करना। जिसे देख जमाना डरता था, कहता था तुमसे ना होगा, और कर दिया देख लो जग वालो, अब तुम भी इससे डरना ना। कितनी भी बड़ी, कितनी भी बड़ी समस्या क्यों ना हो, यदि कुछ लोग लोगों की न सुनकर, अपने मन की सुनकर या तो उसे करने लग जाते हैं तो बड़ी सी बड़ी समस्याएं बहुत छोटी हो जाती हैं। चाहे हिंदुस्तान को आज़ादी दिलाने की बात हो, चाहे एक दशरथ मांझी के छैनी और हथौड़े से उस पहाड़ को चीर देने की बात हो, चाहे अरुणिमा सिन्हा के एक पैर से हिमालय की चोटी पर चढ़ने की बात हो, ये सब हमारे देश के लोगों ने किया है। और आने वाले समय में भी हमें ये प्रेरणा मिलती रहेगी और हम अपने पूर्वजों की उन वीर गाथाओं के साथ, उन अच्छे मनोबल के साथ, उन सैक्रिफाइस के साथ जो उन्होंने हमारे लिए किए हैं, उनसे हम और हमारी आने वाली जनरेशन प्रेरणा लेती रहेंगी, आगे बढ़ती रहेंगी। इसी के साथ मैं आप सभी को दोबारा से इस चौहत्तरवें गणतंत्र दिवस की बहुत बहुत शुभकामना आप सभी को देता हूं। भगवान आपको ऐसे ही देशभक्त बनाए रखे, अपने काम के प्रति हमेशा जागरूक रखे, सच्चे रहो, वफादार रहो, ईमानदार रहो, जिम्मेदार रहो और आगे बढ़ते रहो। जय हिंद, जय भारत। Thank you.